हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ सभी फिट होंगे। प्यारे बच्चों, हमारा जो Exercise 10B चल रहा है, इसके मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के 15 तक के क्वेश्चन हम डिटेल में समझा दिए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो जरूर देख लेना, उस वीडियो का लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा। ये वाले वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 16 और आगे जितना भी पॉसिबल हो सकेगा मैं कोशिश करूंगा कि पूरे के पूरे क्वेश्चन कवर हो जाए, लेकिन अगर ज़्यादा लेंदी अगर वीडियो होने लगे तो हम लोग बीच में कहीं पर स्टॉप करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर सिक्सटीन वाले में बोला जा रहा है कि इन अ रोम्बस, एक रोम्बस है जिसका नाम ए बी सी डी है। आपको ये शो करना है कि जो डायगोनल बनता है ए सी, ठीक है, ये डायगोनल क्या करेगा, एंगल ए को और एंगल सी को बाइसेक्ट करेगा। ओके, उसी तरीके से दूसरा डायगोनल बनेगा बी डी, वो एंगल बी को और एंगल डी को क्या करेगा, बाइसेक्ट करेगा। तो इसका मतलब है कि बस हमारे पास एक रोम्बस दिया हुआ है, उसमें जो डायगोनल्स होंगे ना, वो जहाँ पर से निकल रहे हैं, जिस भी एंगल से निकल रहे हैं, उन एंगल्स को बाइसेक्ट कर रहे हैं, यही अपने को प्रूव करना है। तो ये कैसे प्रूव करना है मैं आपको जल्दी से समझा देता हूँ कॉपी में। तो देखो, यहाँ पर हमने एक रफली रोम्बस बना लिया है। वैसे तो दिख नहीं रहा है अच्छा से रोम्बस, फिर भी काम चल जाएगा। मैं आपको जो समझाना चाहता हूँ वो यहाँ पर से समझ में आ जाएगा। रोम्बस का नाम दे दिया हमने ए बी सी डी। अब हमसे क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि जो डायगनल है, डायगनल किसको बोलते हैं, जो यहाँ से लेकर के यहाँ तक जाता है, इस कॉर्नर से इस कॉर्नर तक। तो ये जो मेरा ए सी डायगनल है ना, ये क्या कर रहा है, एंगल ए को दो भागों में बराबर बराबर बाइसेक्ट कर रहा है। बाइसेक्ट का मतलब ये होता है कि इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना। तो यहाँ पर जो हमारा एंगल ए है, वहाँ पर मैंने क्या किया, दो एंगल बना लिए, एक एंगल नंबर 1 और एक एंगल नंबर 2। ये कंप्लीट मिला करके मेरा एंगल ए बन रहा है, ठीक है। तो अगर मैं ये प्रूव कर दूं कि एंगल 1 और एंगल 2 आपस में इक्वल हैं, तो यहाँ से ये प्रूफ हो जाएगा कि मेरा ये जो डायगोनल है ए सी, ये एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा है। उसी तरीके से अगर मैं 3 और 4 को आपस में इक्वल प्रूव कर देता हूँ, तो यहाँ से मेरा ये भी प्रूफ हो जाएगा कि ए सी जो है वो एंगल सी को भी क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है, क्योंकि 3 और 4 मिला करके तो मेरा हमारा जो है कंप्लीट एंगल सी बन रहे हैं, ठीक है। तो पहले ये काम करेंगे, जब ये हो जाएगा तो फिर आपको समझ में आ जाएगा कि ये वाले एंगल और इस एंगल को आपस में इक्वल कैसे प्रूफ करना है, साथ ही साथ ये वाला और ये वाला एंगल को आपस में प्रूफ कैसे करना है। यहाँ पर हमने 1 2 3 4 नाम दिया है, आप इसका नाम 5 6 7 8 दे देना, ठीक है। पहले मैं आपको समझाता हूँ कैसे करना है। तो यहाँ पर हमारे पास हम लोग क्या करेंगे, ये ट्रायंगल लेंगे। जैसे ट्रायंगल मेरा ए बी सी जो है इसका यूज़ करेंगे। इसमें लिखो आप लोग इन ट्रायंगल ए बी सी। अब ए बी सी में मेरा जो ए बी है और ये जो मेरा बी सी है, ये दोनों क्या आपस में इक्वल हैं। तो यहाँ पर लिखो आप लोग A B is equal to B C. Equal कैसे है, क्योंकि हमारा ये साइड है रोम्बस का, रोम्बस के चारों साइड आपस में इक्वल होते हैं, तो ये दोनों भी इक्वल होंगे। तो यहाँ पर आप लोग साइड्स ऑफ रोम्बस भी जरूर लिख लेना, ठीक है, इसलिए आपस में इक्वल हो गए। अब अगर दो साइड आपस में इक्वल हैं किसी भी ट्रायंगल के, तो हम लोग जानते क्या हैं कि उसके अपोजिट के जो एंगल्स होंगे वो भी आपस में इक्वल होंगे, क्योंकि किसी भी ट्रायंगल में, जैसे ये ट्रायंगल मैंने बना लिया, अगर ये और ये साइड आपस में इक्वल है तो यहाँ पर और यहाँ पर जो एंगल बनेगा अपोजिट साइड में एंगल्स के, सॉरी इन साइड्स के अपोजिट में जो एंगल बनेगा वो भी क्या होगा, आपस में इक्वल होगा। ये भी मैंने आपको पहले ही पढ़ा रखा है। तो यहाँ पर आप लोग लिखो कि इसीलिए मेरा एंगल नंबर 2 और एंगल नंबर 4 भी क्या होगा, आपस में इक्वल होगा। Angle number 2 is equal to angle number 4। यहाँ पर लिख भी दोगे आप लोग कि ये आपस में इक्वल क्यों है, तो ये हमारे अपोजिट एंगल्स ऑफ इक्वल साइड, है ना, इसलिए आपस में क्या है हमारे इक्वल है, क्योंकि अपोजिट एंगल जो होते हैं इक्वल साइड्स के वो भी आपस में इक्वल होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से मेरा टू और फोर भी आपस में क्या हो गया, इक्वल प्रूफ हो गया। अब आप लोग यहाँ पर से इसको कंप्लीट छोड़ दो, अब इसमें आपको ये कॉन्ग्रुएंस वगैरह प्रूफ करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। अब अगर इस डायग्राम को आप लोग ध्यान से देखोगे तो मेरा तो रोम्बस है, और हम लोग क्या जानते हैं रोम्बस में जो आमने सामने के साइड्स होते हैं वो आपस में पैरेलल होते हैं किसी भी रोम्बस में। यानी कि अगर मैं ये बोलूँ कि ए डी और बी सी आपस में पैरेलल है और उसके अलावा ये जो मेरा लाइन जा रहा है, अभी चूंकि हम लोग एसी को ही लेंगे ना, अब ये वाला लाइन को नहीं लेंगे क्योंकि अपने को अभी ये एंगल के पास नहीं जाना है। पहले हम लोग ये चारों को आपस में इक्वल इक्वल प्रूव करके ये प्रूव करेंगे कि ए और सी जो है बाइसेक्ट हो चुके हैं, ठीक है, इसमें ध्यान नहीं देंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, ये मैं बोलता हूँ यहाँ पर से कि ए बी और बी सी आपस में पैरेलल लाइन है और यहाँ पर मेरा जो ए सी है वो क्या कर रहा है, ट्रांसवर्सल का काम कर रहा है। तो इसको आप लोग ऐसे लिखोगे कि ए बी जो है मेरा, सॉरी ए बी बोल रहा हूँ, ए डी जो है, ए डी इज़ पैरेलल है ना टू बी सी, ठीक है। ए डी और बी सी हमारे पास पैरेलल लाइंस हैं और साथ ही साथ जो मेरा ए सी है वो ट्रांसवर्सल है, and A C is transversal, okay, यहाँ तक हो गया। अब अगर हमारे पास देखो ये वाली लाइन और ये लाइन आपस में पैरेलल हो और ऐसे एक ट्रांसवर्सल जा रहा हो, ठीक है, तो यहाँ पर जो एंगल बनेगा और यहाँ पर जो एंगल बनेगा इसको हम लोग क्या बोलते हैं, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बोलते हैं। और ये दोनों का खासियत क्या है कि आपस में ये दोनों इक्वल होते हैं। किसी भी दो पैरेलल लाइन में जब ट्रांसवर्सल कट करता है तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल होते हैं। ये सब चीज़ें देखो हम लोग क्वेश्चन नंबर वन से फिफ्टीन तक भी सॉल्व कर चुके हैं। बाकी अगर आपको ये सब बेसिक नहीं पता है तो आप क्लास सेवन का बुक एक बार जरूर पलटना पेज, वहाँ पर आपको चैप्टर नंबर फोर्टीन में ये सब पूरी चीज़ें पहले से दी हुई है, मैंने आपको पढ़ा रखा है, ठीक है। तो यहाँ से मेरा एंगल वन और एंगल फोर क्या होते हैं, इक्वल हो जाते हैं। तो इसमें आप लिख दो कि इसलिए मेरा एंगल वन जो होगा वो इक्वल हो जाएगा एंगल नंबर फोर के। और इक्वल क्यों हुआ, क्योंकि आपस में अल्टरनेट इंटीरियर इंटीरियर एंगल्स हैं, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स क्या होते हैं, आपस में इक्वल होते हैं। तो अब देखो इसको आप लोग अगर इक्वेशन नंबर वन मान लो और इसको इक्वेशन नंबर टू मान लो, तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि टू और फोर भी आपस में इक्वल है और वन और फोर भी आपस में इक्वल है। इसका मतलब कि वन और टू भी क्या होगा, आपस में इक्वल होगा। तो यहाँ पर आप लिखो भी इस तरीके से कि from equation number one and two हमको ये पता चलता है कि जो एंगल नंबर वन है वो इक्वल है एंगल नंबर टू के, क्योंकि दोनों फोर के बराबर हैं तो दोनों भी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे, इक्वल हो जाएंगे। और अगर वन और टू इक्वल है तो इससे ये प्रूफ हो गया कि अगर ये दोनों इक्वल हैं तो ये जो मेरी लाइन ए सी थी वो क्या कर रही थी, बाइसेक्ट कर रही थी एंगल ए को। तो यहाँ पर आप लिखो hence A C bisect bisects angle A. अभी तो एक चीज़ प्रूफ हुआ है, अभी तो बस एंगल ए हुआ है, अब एंगल सी के पास जाएंगे और जैसे इधर करेंगे ना सेम टू सेम उधर भी कर लेंगे। तो मैं आपको इतना ही बस समझाऊंगा, आगे वाला काम आप खुद से कर लेना, पहले मैं आपको समझाता हूँ। ये तो क्लियर हो गया। अब थ्री और फोर को आपस में इक्वल कैसे प्रूव करना है, तो सेम वही काम करो आप लोग कि अब ये बता दो कि मेरा जो ये वाली लाइन है ए बी है और ये जो मेरी सी डी है, ये दोनों भी आपस में क्या है, पैरेलल है रोम्बस के, क्योंकि अपोजिट साइड है। और अगर ये दोनों पैरेलल हैं और मेरा अगर ए सी क्या है, ट्रांसवर्सल है, तो उस कंडीशन में थ्री और टू भी क्या होगा, आपस में इक्वल हो जाएगा। जैसे देखो मैं ये वाला भी डी सी बनाया और नीचे मैंने ए बी बनाया, ये मैंने ए सी ले लिया ट्रांसवर्सल, ठीक है, ये वाली लाइन। तो यहाँ पर जो एंगल बनेगा और यहाँ पर एंगल बनेगा ये भी अल्टरनेट इंटीरियर है, यानी थ्री और टू भी अल्टरनेट इंटीरियर हैं, तो ये भी आपस में इक्वल होंगे। तो इसको भी लिख लो आप लोग कि नाउ ये जो मेरा ए बी है वो क्या है, पैरेलल है मेरे डी सी के, एंड मेरा जो ए सी है फिर से वही क्या कर रहा है, ट्रांसवर्सल काम कर रहा है, तो ए सी इज़ ट्रांसवर्सल, ठीक है। तो जब यहाँ पर ये ट्रांसवर्सल हो गया तो इसका मतलब कि एंगल टू और थ्री भी आपस में क्या हो गया, इक्वल हो गया। तो angle number two is equal to angle number four, sorry angle two is equal to angle number three. और ये दोनों इक्वल क्यों हो रहे हैं, तो वही चीज़ लिख लेना कि ये आपस में अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं, इसीलिए आप इक्वल हो रहे हैं। तो अब अगर मैं इसको इक्वेशन नंबर थ्री मान लेता हूँ तो देखो मेरा वन और फोर आपस में इक्वल था, वन और टू भी इक्वल था, टू और फोर भी इक्वल था, और यहाँ से मेरे को ये भी पता चल गया कि टू और थ्री भी इक्वल है। तो अगर हम लोग वन और थ्री में देखें, देखो हम लोग को चाहिए कि अपने को थ्री और फोर से मतलब है ना, तो देखो थ्री का और फोर कहाँ से हम लोग को इक्वल मिलेंगे, ये इक्वेशन नंबर वन से मिलेंगे, क्योंकि फोर के बराबर टू है और थ्री के बराबर भी टू है, दोनों साइड क्या है मेरे पास टू टू इक्वल आ रहे हैं। इसका मतलब कि मेरा थ्री और फोर भी क्या होगा, आपस में इक्वल होगा। तो यहाँ पर फिर से लिखो कि from equation number one and equation number three, इन दोनों से अपने को ये क्लियर हो गया कि एंगल नंबर टू जो है वो इक्वल है एंगल नंबर थ्री के। और अगर एंगल सॉरी यार टू थ्री क्यों लिख रहा हूँ मैं फालतू में, मेरे को तो थ्री और फोर से मतलब है, तो ये दोनों तो इक्वल हैं ही, लेकिन मैं यहाँ पर क्या करूँगा, टू के बदले में यहाँ पर मैं फोर लिखूंगा। तो ये लिख लो यहाँ पर आप लोग फोर, कि एंगल नंबर जो फोर है वो इक्वल है एंगल नंबर थ्री के, और एंगल फोर और थ्री अगर आपस में इक्वल है, इसका मतलब कि जो मेरा एंगल सी था वो क्या हुआ था, बाइसेक्ट हुआ था, तभी तो ये दोनों आपस में इक्वल होंगे ना। तो फिर से आप लोग लिखो यहाँ पर हैंस या दस कुछ भी लिख सकते हो आप लोग, या फिर सो करके जो मेरा ए सी है वो क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है एंगल नंबर सी को। तो इस तरीके से आपने क्या किया, ये दोनों को भी ए सी वाले को बता दिया आपने कि वन और टू इक्वल हो रहे हैं, इसीलिए मेरा एंगल ही बाइसेक्ट हो रहा है, और थ्री और फोर भी आपस में इक्वल हो रहे हैं, इसका मतलब कि मेरा एंगल सी भी बाइसेक्ट हो रहा है। अब सेम टू सेम काम क्या करना आप लोग, यहाँ से ए बी और डी वाला जो ट्रायंगल है ना इसका यूज़ करना, इसमें इन दोनों एंगल्स को आपस में इक्वल प्रूव कर लेना। यहाँ पर आप लोग फाइव सिक्स सेवन एट जो नाम देना चाहो दे दो, क्योंकि फोर तक तो हो चुका है, तो आगे नंबर दोगे तो आगे नंबर दे दो, उसके बाद बता दो कि फाइव और सेवन मेरे इक्वल है, यानी पूरा का पूरा सेम प्रोसेस दोहराओ, और यहाँ से आप दोनों इन दोनों को एंगल को इक्वल प्रूव कर दो और सेवन और एट को इक्वल प्रूव कर दो, जैसे ये वाला मैंने किया है। तो हम पूरा का पूरा सेम टू सेम रहेगा, लेकिन वीडियो फालतू में लेंथी होगा, इसलिए मैं यहाँ पर उसको नहीं कर रहा हूँ। इसको खुद से आप ट्राई करो और मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर बताओ कि आपका आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा है, दोनों आपस में इक्वल आ रहे कि नहीं आ रहे। आराम से आ जाएगा, चिंता मत करो। अगर आपने ये समझ लिया तो ये भी हो जाएगा। तो चलो यहाँ पर सिक्सटीन वाला मैं कंप्लीट मानता हूँ, हम लोग चलते हैं सेवनटीन वाले क्वेश्चन के पास। तो देखो सेवनटीन वाले क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि एक पैरेललोग्राम है ए बी सी डी, यहाँ पर देखो दिख रहा है ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम, इसमें जो पॉइंट एम और एन है वो इस तरीके से लिए गए हैं कि जो एम और एन ये दोनों जो पॉइंट है ना, ये ए बी और सी डी जो अपोजिट साइड है इस पैरेललोग्राम के उसके पॉइंट हैं। यहाँ पर बीच में एक पॉइंट एम ले लिया और सी डी के बीच में पॉइंट एन ले लिया है। ओके, अब यहाँ पर बोल रहा है सच दैट, और इस तरीके से लिया गया है कि जो मेरा ए से लेकर के एम तक की दूरी है और सी से लेकर के एन तक की दूरी है वो क्या आपस में इक्वल है, ए एम और सी एन आपस में इक्वल है। तो ये शो कीजिए कि मेरा जो ए सी है ना वो क्या कर रहा है, एम एन को बाइसेक्ट कर रहा है, यानी एक दूसरे को ईच अदर, यानी कि एक दूसरे को दोनों बाइसेक्ट कर रहे हैं। तो बाइसेक्ट कैसे कर रहे हैं ये प्रूव करने के लिए आपको एक छोटा सा यहाँ पर दिमाग लाना पड़ेगा, एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। आइए मैं आपको कॉपी में समझाता हूँ कैसे करना है। तो देखो यहाँ पर हमने क्या किया, पहले जो फिगर आपके बुक में दिया हुआ था वो ड्रॉ कर लिया, ए बी सी डी जो हमारा पैरेललोग्राम था वो बना लिया, ये मेरा एम एन ये वाली लाइन और ए सी जो है ये हमने ड्रॉ कर ली। हमसे बोला गया था प्रूव करने के लिए कि ए सी और एम एन जो है एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ देखो ए सी और एम एन को बाइसेक्ट प्रूव करने के लिए आप क्या करो, एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन करो। उसमें आपको क्या करना है कि ए एन और सी एम को मिला देना है। ए एन कौन सी लाइन है, तो देखो ये एन से लेकर के ए तक जो ऐसे लाइन बन रही है ना, इसको आप लोग मिला दो, और यहाँ से सी से लेकर के एम तक इसको मिला दो। अब क्या होगा कि आप ध्यान से देखो कि यहाँ पर ही मेरा एक पैरेललोग्राम बन गया है। ये देखो ए से लेकर के एम तक, फिर ऐसे ये डब्बा, ये डब्बा, ये जो डेयरी मिल्क की तरह पतला से दिख रहा है ना स्ट्राइप, ये भी एक तरह से हमारा पैरेललोग्राम है। अगर हमने इसको पैरेललोग्राम प्रूफ कर दिया तो हमारे ये दोनों जो है ना बाइसेक्टर ऑटोमेटिक प्रूफ हो जाएंगे, क्योंकि किसी भी पैरेललोग्राम के जो डायगनल्स होते हैं तो वो क्या होते हैं, आपस में बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को। तो हमें क्या करना है, ये वाली जो डब्बा बनी है ना ए एम सी एन, इसको आपस में पैरेललोग्राम प्रूफ करना है। वो कैसे होगा वो समझो। हम लोग यहाँ पर लिखेंगे कि चूँकि ए बी सी डी जो मेरा एक पैरेललोग्राम है, इस तरीके से A B C D is a parallelogram, parallel करो और जी एम लिख दो। तो इसलिए अब इस पैरेललोग्राम में मेरा जो ए बी होगा और जो मेरा सी डी होगा ये आपस में क्या होगा, पैरेलल होगा। तो यहाँ पर लिखो आप लोग A B is parallel to C D. और अगर ये दोनों आपस में पैरेलल हैं तो इनके बीच के जो पॉइंट्स हैं, यानी कि ए से लेकर के एम तक और सी से लेकर के एन तक, ये भी दोनों लाइन जो होंगे आपस में पैरेलल होंगे। यहाँ से यहाँ तक, यानी ये वाली लाइन और ये वाली लाइन, ये भी क्या होगी, आपस में पैरेलल होगी। सो यहाँ पर मेरा जो ए एम बन रहा है वो क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा सी एन के। क्लियर है ये चीज़, क्योंकि ये दोनों लाइन पैरेलल हैं तो इसके जो पॉइंट्स वाले लाइन होंगे वो भी आपस में पैरेलल होंगे। ऑल्सो साथ ही साथ अपने से ये बोला गया है कि जो मेरा ए एम है और जो मेरा सी एन है ये आपस में क्या इक्वल है। ये चीज़ क्वेश्चन में बोला था कि A M A M is equal to C N. तो कभी भी ध्यान रखना कि किसी भी फिगर में जो भी हमारा फिगर बना रहे उसमें अगर अपोजिट साइड्स आपस में क्या है, इक्वल है और आपस में पैरेलल हैं, तो ये जो हमारा बॉक्स बनेगा ना ये भी क्या होगा, एक पैरेललोग्राम बनेगा। तो यहाँ पर हमने देखा कि ए एम और सी एन आपस में पैरेलल भी हैं और आपस में क्या है, इक्वल भी हैं। तो इसलिए हमारा यहाँ पर आप लोग हैंड्स करके लिखो कि हमारा जो ए एम सी एन जो है ना, ए एम सी एन ये क्या है, एक पैरेललोग्राम है, इज़ ऑल्सो अ पैरेललोग्राम। समझ में आया ना ये पैरेललोग्राम क्यों है, क्योंकि आप अपोजिट के साइड्स आपस में इक्वल भी हैं और पैरेलल भी हैं, ठीक है। तो इसीलिए मेरा ए एम सी एन भी क्या होगा, पैरेललोग्राम होगा। और ए एम और सी एन अगर पैरेललोग्राम है, ये अगर मेरा पूरा बॉक्स एक पैरेललोग्राम है, तो हम लोग क्या जानते हैं कि जो डायगनल्स होते हैं किसी भी पैरेललोग्राम के वो क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं इस इधर को। तो यहाँ पर आप लोग लिखोगे कि diagonals of a parallelogram bisect each other, एक दूसरे को क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं। इसका मतलब यहाँ पर जो मेरा ये डायगोनल है, देखो ए से लेकर ये अगर बॉक्स एक हमारा बन गया इस तरीके से, ए एम सी एन अगर एक बॉक्स बन गया तो ए सी मेरा एक डायगोनल हो जाएगा और एम एन जो होगा वो भी मेरा एक डायगोनल बन जाएगा। तो यहाँ पर अगर ये दोनों आपस में डायगोनल हो जा रहे हैं तो इसका मतलब एक दूसरे को ये बाइसेक्ट भी कर रहे होंगे। तो इसको आप लोग लिख दो कि जो इसलिए सो करके लिखो या फिर हैंड्स करके, फिर यहाँ पर हैंड्स लिख दो, यहाँ पर सो लिख देते हैं। इसलिए मेरा जो ए सी होगा और जो मेरा एम एन होगा वो क्या करेंगे, एक दूसरे को बाइसेक्ट करेंगे। तो A C and M N bisect each other, बस खत्म, इतनी आपको करना है। मेन आपको यहाँ पर क्या कंस्ट्रक्शन करना है ये ध्यान में रखना है, अगर ये क्वेश्चन आता है तो ठीक है, प्रैक्टिस करोगे ये भी आराम से सॉल्व होगा। चलिए यहाँ पर ये भी मेरा क्वेश्चन नंबर 17 सॉल्व होता है। अब चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन के पास। तो चलो क्वेश्चन नंबर 18 को समझते हैं। यहाँ पर बोल रहा है कि in the adjoining figure A B C D एक पैरेललोग्राम है, दिख रहा है पैरेललोग्राम। इसमें जो P और Q हैं वो AD और BC पे दो पॉइंट्स हैं। देखो P जो है वो AD वाली जो साइड है ना इसमें एक पॉइंट है, और ये Q जो है ये BC जो हमारी साइड है इसमें एक पॉइंट है, जो ही हमसे बोला गया है। और ये पॉइंट्स कुछ इस तरीके से हैं कि यहाँ A से लेकर के P तक की जो दूरी है ना वो वन बाई थ्री है AD के। यानी कि अगर मान लो A से लेकर के D तक टोटल मेरी दूरी अगर 9 सेंटीमीटर है फॉर एग्जाम्पल, तो जो मेरी ए पी है वो 3 सेंटीमीटर है। वन बाई थ्री कितना होगा, 9 का वन बाई थ्री, थ्री सेंटीमीटर होगा। तो बस मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि ए डी का ये क्या है, ए पी वन बाई थ्री है। साथ ही साथ ये जो सी क्यू है मेरा, ये सी बी का या फिर बी सी अगर बोल रहे हो यहाँ पर, क्योंकि पहले हमारे पास साइड का नाम बी सी दिया था तो मैं आपको बी सी समझाता हूँ कि ये जो मेरा सी क्यू है ये इस वाले साइड का भी क्या है वन बाई थ्री है। यानी अगर मान लो एक तो हमारा ये पैरेललोग्राम है, इसका मतलब कि अगर ए डी मेरा मान लो 9 सेंटीमीटर का होगा तो ये बी सी भी क्या होगा 9 सेंटीमीटर का होगा। तो अगर ए पी 3 सेंटीमीटर का है तो सी क्यू भी 3 सेंटीमीटर का है। यही यहाँ पर बोला जा रहा है कोड वर्ड में, ठीक है, घुमा घुमा करके बस दिया गया है। अब आपको प्रूफ ये करना है कि जो मेरा ए क्यू सी पी, ये अंदर में जो डेयरी मिल्क की तरह एक बना हुआ है, पतला सी स्ट्राइप बना हुआ है, ये क्या है, एक पैरेललोग्राम है, यही प्रूव करना है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, ए पी को सी क्यू को आपस में इक्वल और पैरेलल प्रूव करेंगे, साथ ही साथ ए क्यू और पी सी को भी आपस में इक्वल और पैरेलल प्रूव करेंगे। तो मेरा ये आपस में क्या हो जाएगा, एक पैरेललोग्राम प्रूफ हो जाएगा। आइए कॉपी में सॉल्व किया जाए। तो देखो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक पैरेललोग्राम बना लिया जो आपकी बुक में दिया हुआ था, पूरा सेम टू सेम। अब इसमें हम लोग को क्या ध्यान देने वाली चीज़ें हैं कि जो मेरा ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है, इसका मतलब कि जो ए बी और डी सी होगा वो आपस में इक्वल होगा, ये वाली साइड और ये वाली साइड। साथ ही साथ जो मेरा ए डी और बी सी होगा ये भी आपस में इक्वल होगा, क्योंकि अपोजिट साइड है ये पैरेललोग्राम के। और अगर अपोजिट साइड है पैरेललोग्राम के तो ये भी हो जाएगा कि मेरा ए बी और डी सी जो है वो आपस में पैरेलल होंगे, और साथ ही साथ जो मेरा ए डी और बी सी है ये भी आपस में पैरेलल होगा। तो अब इससे लिखने से फ़ायदा क्या हुआ वो देखो। अब यहाँ पर हमसे क्वेश्चन में गिवन क्या है, यहाँ पर एक चीज़ हमसे क्वेश्चन में बोला गया था कि ए डी का हाफ, या फिर आप लोग को ऐसे दिया हुआ था ना, कहाँ ये मेरा क्वेश्चन घुमा करके हाफ नहीं वन बाई थ्री दिया था, ए पी इस टाइप से लिखा हुआ है कि ए पी जो है वो इक्वल है one by three of A D, ठीक है, इस तरीके से लिखा हुआ है। एंड साथ ही साथ अपने को बोला गया है कि जो सी क्यू है वो इक्वल है one by three of B C, ठीक है, ये मैंने बुक से देख करके लिख लिया, यही आपको गिवन था क्वेश्चन में। तो मैंने आपको क्या समझाया था अभी थोड़ी देर पहले कि अगर ये दोनों आपस में ए पी और सी क्यू अगर आपस में इक्वल हैं, ठीक है, यानी सॉरी यानी कि ए डी ये वाला मेरा साइड और ये वाली साइड मेरी अगर बी बी सी जो है आपस में अगर ये इक्वल है, तो यानी कि अगर ये 9 और 9 सेंटीमीटर के हैं तो ए पी और सी क्यू कितने कितने के होंगे, 3 3 के होंगे, क्योंकि वन बाई थ्री दोनों का क्या हो जाएगा आपस में इक्वल हो जाएगा अगर दोनों आपस में इक्वल हैं तो।
तो यहाँ से ये तो क्लियर हो गया कि मेरा ए पी और जो सी क्यू होगा ये भी आपस में इक्वल होगा। तो इसको आप लोग डायरेक्ट लिख दो यहाँ से कि जो ए पी होगा वो इक्वल होगा सी क्यू के, और इक्वल क्यों है, क्योंकि अपने को पहले से पता है कि मेरा जो ए डी है और ये जो बी सी है ये दोनों भी आपस में इक्वल है, तो उनका जो वन बाई थ्री और वन बाई थ्री होगा ना वो भी आपस में क्या होगा, इक्वल होगा। यहाँ पर आप लोग ये भी लिख दो कि इक्वल इसलिए हो गए क्योंकि ए डी और जो बी सी थे वो दोनों भी आपस में इक्वल थे, इसलिए उनका one by three one by three जो होगा वो भी आपस में इक्वल होगा। अभी हमने क्या प्रूव कर दिया कि ए पी और सी क्यू को आपस में इक्वल प्रूव किया, साथ ही साथ ये दोनों पैरेलल भी हो जाएंगे क्योंकि अपोजिट साइड ना ये दोनों तो पैरेलल थे ही, तो ये दोनों भी क्या होंगे आपस में पैरेलल होंगे, जैसे कि मैंने आपको पिछले लोकेशन में समझाया था। तो यहाँ पर लिख दो also A P is parallel to C Q, ठीक है। ये दो पॉइंट हमने निकाल दिया। अब हम लोग आते हैं ये वाली साइड को आपस में इक्वल और पैरेलल प्रूफ करने में। तो इक्वल प्रूफ कर देंगे तो ये पैरेललोग्राम हो ही जाएगा, क्योंकि एक साइड अगर आपस में इक्वल और पैरेलल हो गया है तो दूसरे लोग बस आपस में आप लोग इक्वल प्रूफ कर दो। कैसे होगा वो समझो। आप लोग क्या करो, ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल का यूज़ करो, ए बी क्यू, या फिर इसको आप लोग क्यू, अगर ए बी क्यू नाम दोगे तो फिर इधर से किधर से नाम लेना पड़ेगा, सी डी पी नाम लेना पड़ेगा, ठीक है। या फिर इसका नाम हम लोग क्यू बी ए दे देते हैं, तो इधर से मेरे को नाम क्या देना पड़ेगा, क्यू के बाद बी दे रहा हूँ ना, तो डी के बाद पी देना पड़ेगा, क्योंकि ऐसे वाली साइड और ये वाली साइड आपस में बराबर है। ये नाम देने में ध्यान रखना, एग्जाम में तो नंबर कट किए जाते हैं class 9 में। तो आप लोग यहाँ पर लिखो इन ट्रायंगल मेरा जो डी पी सी बना हुआ है, triangle D P C and दूसरा वाला जो ट्रायंगल है मेरा क्यू बी ए, ठीक है, क्यू बी ए। तो इन दोनों ट्रायंगल में हमारे पास क्या क्या चीज़ें इक्वल हैं, तो पहले तो ऊपर में ये मेरा सी डी और नीचे का ये मेरा ए बी, ये दोनों आपस में इक्वल है, जैसे कि हमने यहाँ पर शुरू में देख लिया था। तो यहाँ पर आप लिखो कि इसका वाला D C, D C is equal है हमारे इसके वाले ए बी के, ठीक है, ये दोनों आपस में इक्वल हो गए। दूसरी चीज़ यहाँ पर जो एंगल बनेगा और यहाँ पर जो एंगल बनेगा ये दोनों भी तो आपस में इक्वल ही होगा ना, क्योंकि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल मेरे जो हैं पैरेललोग्राम के अपोजिट एंगल्स हैं, और किसी भी पैरेललोग्राम में जो अपोजिट एंगल्स होते हैं वो आपस में इक्वल होते हैं। तो यहाँ पर आप लिखो एंगल नंबर जो डी है वो इक्वल है एंगल नंबर बी के, और क्यों इक्वल है, तो यहाँ पर आप लिख भी दो अपोजिट एंगल्स ऑफ पैरेललोग्राम, ये अपोजिट एंगल से पैरेललोग्राम की इसीलिए आपस में इक्वल हो गया, ठीक है। तो हमने एक साइड एक एंगल ले लिया। अब दूसरी चीज़ ये वाली बची, यहाँ पर ये वाली साइड और ये साइड भी आपस में इक्वल होंगे। क्यों इक्वल होंगे वो भी समझा देता हूँ मैं आपको। जैसे मैंने आपको क्या बताया था एग्जाम्पल के लिए कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक मेरा नाइन सेंटीमीटर है, ओके। उसके बाद ये यहाँ से यहाँ तक हमारा थ्री सेंटीमीटर हो जाएगा, जैसे मैंने आपको पहले एक्सप्लेन किया, और यहाँ से यहाँ तक भी मेरा थ्री सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। तो बचा कितना, यहाँ से यहाँ तक मेरा सिक्स बचा और ये भी यहाँ से यहाँ तक सिक्स बचा, यानी कि ये वाली साइड और ये वाली साइड भी आपस में क्या है, इक्वल है। तो इसमें आप लोग लिख दो कि जो मेरा डी पी होगा वो क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा क्यू बी के, ठीक है। तो यहाँ से हमारे साइड एंगल और साइड वाले रूल से ये दोनों ट्रायंगल क्या हो रहे हैं, आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जा रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोग लिखो ट्रायंगल डी पी सी जो होगा वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा ट्रायंगल क्यू बी ए के, और अगर ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हैं तो इनके जो करस्पॉन्डिंग साइड होंगे, यानी कि ये जो पी सी है और ये जो ए क्यू है ये भी आपस में इक्वल हो जाएगा। तो इसको आप लोग लिख दो पी सी जो होगा वो इक्वल हो जाएगा ए क्यू का, और इक्वल हुआ किस रूल से, तो सी पी सी टी से, corresponding part of congruent triangle वाले रूल से इक्वल हो गया। अब यहाँ पर एक हमने इक्वल प्रूफ किया था और यहाँ पर हमने इक्वल प्रूफ किया, तो अब यहाँ पर आप लिखोगे कि इन क्वाड्रिलेटरल, जो हमारे पास एक क्वाड्रिलेटरल बन रहा है ए ए क्यू, या फिर बुक में क्या नाम दिया था इस वाले पैरेललोग्राम का, ए क्यू सी पी नाम दिया था ना, ए क्यू सी पी यही नाम ही दिया था बुक में भी। तो यहाँ पर लिखो आप लोग ए क्यू सी पी, ये जो हमारा क्वाड्रिलेटरल बना है इसमें हमारे पास ए पी जो है वो इक्वल है सी क्यू का, साथ ही साथ ए पी जो है वो पैरेलल है सी क्यू के, और उसके अलावा जो मेरा पी सी है वो इक्वल है ए क्यू का। इसलिए हमको इससे क्या पता चलता है यहाँ से, हेंस हमारा जो क्वाड्रिलेटरल है, क्वाड्रिलेटरल किसको बोलते हैं, जिसके चार साइड होते हैं, यानी कि ये जो क्वाड्रिलेटरल ए क्यू सी पी है ये क्या होगा, एक पैरेललोग्राम होगा। तो इज़ अ पैरेललोग्राम, क्योंकि इसके आपस में जो साइड्स हैं इक्वल भी हैं और पैरेलल भी हैं। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। देखा कितना सिंपल है, बस आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। इसलिए जो अगला क्वेश्चन है अब हम लोग उसे सॉल्व कर लेते हैं। तो ये रहा हमारा नाइनटीन्थ वाला क्वेश्चन। इसमें क्या बोल रहा है कि इन द एडजॉइनिंग फिगर, ये जो फिगर बना हुआ है यहाँ भी ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है जिसके जो डायगोनल है वो एक दूसरे को कट कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं। देखो ये जो डायगोनल मेरी ए सी है और ये जो मेरी डायगोनल बी डी है, ये दोनों एक दूसरे को कट कर रहे हैं। और कभी भी किसी भी पैरेललोग्राम के जो डायगोनल होते हैं ना एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, ध्यान रखना इस चीज़ को। तो यहाँ पर कट कर रहे हैं तो हमारे पास क्या बोल रहा है अब कि एक लाइन सेगमेंट बन रही है ई ओ एफ। देखो ई ओ एफ यहाँ पर ये जो इंटरसेक्ट कर रहे हैं ना, ये पॉइंट ओ में कर रहे थे ये दोनों डायगोनल। साथ ही साथ हमने क्या किया, या फिर जिसने भी क्वेश्चन बनाया है उसने क्या किया कि एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर दिया जिसमें मेरा ई ओ एफ जो है वो क्या कर रहा है, एक इस तरीके से बना है कि जो ई है मेरा वो ए बी साइड पर है, देखो ए बी में मेरा पॉइंट ई है और जो मेरा एफ है वो डी सी वाले साइड पर आ रहा है। तो आपको ये प्रूफ करना है कि ई से लेकर के ओ तक की दूरी और ओ से लेकर के एफ तक की जो दूरी है वो आपस में इक्वल है, यानी O E is equal to O F, ये यहाँ से प्रूफ करना है। तो हम लोग कैसे करेंगे, अगर किसी भी हम लोग दोनों ट्रायंगल, आप लोग इधर वाला ले लो, ये दोनों को ले लो, या फिर इन दोनों को ले लो, किसी भी दो ट्रायंगल को पकड़ लो, उनको आपस में कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दो जिसमें ये वाला साइड आ रहा हो। ध्यान रखना कि ये वाली साइड आनी जरूरी है। तो अगर कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे हमारे ट्रायंगल्स तो ये वाली साइड जो होगी आपस में इक्वल प्रूफ हो जाएगी। आइए कॉपी में समझाता हूँ डिटेल में। तो देखो यहाँ पर हमने डायग्राम बना लिया है और जैसे कि मैंने आपको पहले ही एक्सप्लेन किया कि आप क्या करो, किसी भी दो ट्रायंगल को पकड़ लो जिसमें ये दोनों जो साइड है ना ओ ई और ओ एफ आ रहे हों। तो मैंने ये वाला ट्रायंगल और ये ट्रायंगल पकड़ लिया है, इसका नाम हमने दिया है ओ डी एफ और इसका नाम दिखा है ओ बी ई, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बन रहा है, तो ये वाला जो एंगल होगा और ये जो एंगल होगा डायरेक्ट दिख रहा है कि वर्टिकली अपोजिट एंगल है, तो आपस में क्या होंगे, इक्वल हो जाएंगे। तो इसमें हम लोग लिखेंगे कि मेरा जो डी ओ एफ है, एंगल नंबर डी ओ जो एफ है वो इक्वल है बी ओ ई के, एंगल बी ओ ई के, और दोनों इक्वल क्यों हैं, तो दोनों आपस में वर्टिकली अपोजिट हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं, इसीलिए आपस में इक्वल है। तो ये दोनों इक्वल प्रूफ हो गया। साथ ही साथ हम लोग क्या, मैंने आपको बताया था कि जो मेरे पैर, आ, किसी पैरेललोग्राम में जो डायगोनल्स होते हैं वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि मेरा जो ए सी है वो क्या किया है, बी डी को बाइसेक्ट कर दिया है पॉइंट ओ में। बाइसेक्ट करने का मतलब क्या है कि मेरा जो ओ बी होगा और ओ डी होगा ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग इसको भी लिखो कि मेरा जो ओ बी है वो इक्वल है ओ डी के, और इक्वल क्यों है, तो यहाँ पर आपको बता देना कि जो डायगोनल्स होते हैं वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर लिखो आप लोग diagonals बाइसेक्ट ईच अदर, ठीक है, ईच अदर, इस तरीके से छोटा सा स्टेटमेंट यहाँ पर लिख लेना। तो ओ बी और ओ डी जो मेरे यहाँ आपस में इक्वल हो गए, तो ये एंगल हो गया, ये साइड हो गया। अब साथ ही साथ मेरा ये एंगल और यहाँ पर जो एंगल बनेगा, ये दोनों क्या होंगे आपस में वर्टिकली अपोजिट होंगे, क्योंकि ये देखो ये वाली लाइन मेरी पैरेलल है ये वाली लाइन की, और ये जो मेरा ये क्या कर रहा है काम, डायगोनल का कर रहा है या फिर ट्रांसवर्सल कर सकते हो, ट्रांसवर्सल का काम कर रहा है। जैसे देखो ये मेरा डी एफ मैंने बना दिया, ये मेरा मैंने ई बी बना दिया, ठीक है, और ये मेरा डी से लेकर के बी तक जो लाइन आ रही है वो मैंने ड्रॉ कर ली। तो यहाँ पर यहाँ पर जो एंगल बनेगा वो क्या होगा, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल होगा, और जो कि आपस में इक्वल होता है। तो इसका नाम दे दो एफ डी या फिर ओ डी एफ दे दो। एंगल नंबर मेरा जो ओ डी एफ है वो इक्वल हो जाएगा ओ बी ई के, एंगल ओ बी ई के, और दोनों आपस में इक्वल क्यों है, क्योंकि आपस में अल्टरनेट अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, इसीलिए इक्वल हो गए। तो हमारे एंगल साइड और एंगल यानी ए एस ए जो रूल है उसके तहत क्या हो गया, ये दोनों ट्रायंगल मेरे कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो गए। यहाँ पर लिख दो ट्रायंगल हमारा जो ओ डी एफ है वो यहाँ से कॉन्ग्रुएंट प्रूफ होता है हमारे ट्रायंगल ओ बी ई के, ठीक है। Angle side angle A S A, A S A ये रूल होता है ना, साइड एंगल साइड होता है, ए एस ए नहीं होता है क्या? फिर मेरा ये और दूसरा कौन से रूल से काम हो जाएगा काम, ये मेरा एंगल साइड एंगल, नहीं नहीं हाँ ठीक है, ये रूल काम करने मेरे को याद आ रहा है, एंगल साइड एंगल वाला रूल होता है। तो एंगल साइड एंगल वाले से ये मेरा क्या हो जाएगा, आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। और अगर ये दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट हो गए तो इसका मतलब कि जो इसके करस्पॉन्डिंग पार्ट्स होंगे यानी कि ओ ई और जो ओ एफ होंगे वो भी आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो लिख दो ओ ई जो है वो इक्वल है ओ एफ के, उस हमारे करस्पॉन्डिंग पार्ट वाले रूल से सी पी सी टी के, यानी कोई भी ट्रायंगल जब आपस में कॉन्ग्रुएंट होता है ना तो उसके जितने भी पार्ट्स होते हैं वो आपस में इक्वल हो जाते हैं, उसी को बोला जाता है corresponding part of congruent triangle. तो इस तरीके से आपका ये भी क्वेश्चन जो होगा वो सॉल्व हो जाएगा। चलिए नाइनटीन्थ वाला हो गया, अब अगला क्वेश्चन सॉल्व किया जाए। तो देखो ये जो मेरा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है ना, ये आपको डायरेक्ट समझ में नहीं आता, इसीलिए मैंने क्या किया है इसका एक डायग्राम बना लिया है ताकि आपको क्वेश्चन एकदम अच्छे से समझ में आ जाए और फिर आप इसे आसानी से सॉल्व कर सको। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बस घुमा कर दिया हुआ है, मैं आपको समझाता हूँ। इसमें बोल रहा है कि the angle between two altitude of a parallelogram through the vertex of an obtuse angle of the parallelogram is sixty degree. बस यही तक है, ये जो है ना मेन, यहाँ तक आपको मेन समझना है। बाकी तो आगे बोला है कि find the angles of the parallelogram, यानी जो पैरेललोग्राम के एंगल्स हैं वो पता कीजिए। तो मेन इसको समझो, इसमें क्या बोल रहा है कि जो एंगल है दो एल्टीट्यूड के बीच में एक पैरेललोग्राम के, तो एल्टीट्यूड देखो ये पहले तो मैं आप लोग यहाँ आपको मैं थोड़ा सा छोटा करता हूँ, हाँ अब थोड़ा सा अच्छे से देखिएगा। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, एक पैरेललोग्राम बना दिया, ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है। एल्टीट्यूड किसको बोलते हैं, किस हमारा वो वाली लाइन जो सीधा का सीधा 90 डिग्री का एंगल बनाए, किसी भी एक कॉर्नर में, किसी भी एक वर्टेक्स में जो 90 डिग्री के एंगल बनाती हुई सीधी लाइन आती है ना, उसे ही एल्टीट्यूड बोलते हैं। जैसे कि मान लो ये डी से लेकर के पी तक जो है मेरा एक सीधी लाइन है नाइन्टी डिग्री का, यहाँ पर मैंने बॉक्स भी बना दिया है, तो ये मेरा क्या होगा, एक एल्टीट्यूड होगा। उसी तरीके से दूसरा भी एल्टीट्यूड, वो मैं अगर इसको ऐसे घुमा दूँ, इस तरीके से घुमा दूँ, तो यहाँ से मेरा जो सीधा लाइन होगा 90 डिग्री का एंगल बनाते हुए जो डी में जाएगा, ये क्या होगा, एक एल्टीट्यूड कहलाएगा, ठीक है। अब यहीं पर दोनों क्यों जा रहे हैं, दोनों इधर क्यों नहीं आ रहे हैं, तो एक और छोटी सी चीज़ यहाँ पर बोली थी कि जो एल्टी जो एंगल बन रहा है दोनों एल्टीट्यूड के बीच में through the vertex of an obtuse angle, यानी कि एक ऑब्ट्यूज एंगल के वर्टेक्स में। तो ऑब्ट्यूज एंगल किसको बोलते हैं, जो 90 डिग्री से बड़ा होता है। तो यहाँ पर 90 डिग्री से बड़ा कौन कौन सा है, या तो ये वाला एंगल 90 डिग्री से बड़ा होगा या तो ये वाला एंगल होगा, ये कॉमन सी बात है। ये थोड़ा सा झुका हुआ यानी कि नाइन्टी डिग्री से कम होगा और ये भी नाइन्टी डिग्री से कम होगा, क्योंकि दोनों आपस में थोड़े से झुके हुए टिल्ट है ना। नाइन्टी डिग्री से ज़्यादा कौन होता है, थोड़ा सा चौड़ा रहता है, फैला हुआ रहता है, जैसे ये वाला एंगल या ये वाला। तो मैंने ऊपर वाला इसलिए लिया है ताकि आपको अच्छे से दिख सके। तो यही हमसे बोला गया था कि एक पैरेललोग्राम में ऑब्ट्यूज एंगल जहां पर बन रहा है वहीं से जो एल्टीट्यूड निकलेंगे, दो एल्टीट्यूड निकलेंगे, तो उनके बीच का जो एंगल है वो 60 डिग्री का है, ये हमसे यहाँ पर बोला गया था। बस इतना दिया हुआ है आपको, ये angle A, angle C, angle number B और ये जो पूरा का पूरा कंप्लीट बनेगा एंगल नंबर डी में ना, वो पता करना है। तो छोटा सा सिक्सटी डिग्री है, इधर का और इधर का पार्ट नहीं दिया हुआ है, तो ये बहुत ही आसान है। अगर आपने ये डायग्राम समझ लिया तो अब इसको आप लोग आसानी सॉल्व कर सकते हो। आइए कॉपी में समझाऊँ आपको। तो देखो यहाँ पर आपने जो जो चीज़ें डायग्राम मैंने आपको समझाया है ना, वही मैंने लिख लिया है कि ए बी सी डी हम लोग मान लेते हैं एक पैरेललोग्राम है, जिसमें मेरा जो ये डी पी वाली जो लाइन है ये क्या है, एक एल्टीट्यूड है जो कि परपेंडिकुलर होगा ए बी पर। ये वाली जो साइड है मेरी इस पर परपेंडिकुलर है, तो एल्टीट्यूड को इस तरीके से शो करना है। दूसरी चीज़ जो मेरी डी क्यू है, ये वाली लाइन, ये भी एक एल्टीट्यूड है जो कि परपेंडिकुलर है हमारी बी सी पर। साथ ही साथ जो बीच में एंगल बन रहा है हमारा, जिसका नाम पी डी क्यू आ रहा है, देखो पी डी क्यू, ये मेरा 60 डिग्री का है। अब आप लोग को एंगल कैसे निकलेगा वो देखो, बहुत ही आसान है। हम लोग क्या करेंगे, ये जो क्वाड्रिलेटरल अंदर में बन रहा है ना पी बी क्यू डी, ये भी तो एक छोटा सा क्वाड्रिलेटरल बन रहा है इस बड़े वाले पैरेललोग्राम के अंदर, तो हम लोग इसका यूज़ करके इस वाले एंगल का मेजरमेंट निकालेंगे। कैसे निकलेगा वो देखो, इसमें लिखो इन क्वाड्रिलेटरल, एक क्वाड्रिलेटरल जो मेरा बन रहा है पी बी क्यू डी, उसमें हमारा जो एंगल सम प्रॉपर्टी होता है, आप जानते ही हो ना कि किसी भी क्वाड्रिलेटरल के जो चारों एंगल होते हैं उनका सम 360 डिग्री होता है। जैसे ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम 180 होता है, वैसे क्वाड्रिलेटरल में चारों एंगल का सम 360 होता है। तो यहाँ पर हमारा जो एंगल नंबर पी होगा उसमें अगर हम लोग ऐड करेंगे एंगल नंबर बी, फिर उसमें ऐड करेंगे अगर अपन एंगल नंबर क्यू, ये तीनों ऐड किए और चौथा वाला ये वाला एंगल है तो ये पूरे पूरे डी में तो आ नहीं रहा है, तो इसका नाम हम लोग क्या रखेंगे, पी डी क्यू रख देते हैं, प्लस एंगल पी डी क्यू, ठीक है। तो तीनों का सॉरी चारों का जो सम होगा वो 360 डिग्री होगा। अब देखो एंगल पी का वैल्यू अपने को पता है ही, क्योंकि ये सीधा एंगल एकदम बना हुआ था, यानी 90 डिग्री का है, एल्टीट्यूड का मतलब ही होता है 90 डिग्री, तो ये 90 डिग्री हो गया। एंगल बी का पता नहीं है, एंगल क्यू भी 90 डिग्री का है हमारे पास, क्योंकि वो भी एल्टीट्यूड वाला एंगल है, और ये वाला एंगल मेरा 60 डिग्री का है, इक्वल टू साइड में 360 डिग्री हो जाएगा। तो 90 और 90 180 हो गया, उसमें 60 ऐड करेंगे तो 240 आ जाएगा, और अपने को तो बी का वैल्यू चाहिए तो 240 को हम लोग राइट साइड में ट्रांसफर करेंगे, तो इधर ये सब प्लस में है तो राइट में जाकर ट्रांसफर होकर माइनस में हो जाएगा। तो एंगल बी इक्वल टू हो जाएगा 360 डिग्री माइनस में 240 डिग्री। तो यहाँ से एंगल बी का वैल्यू कितना निकल गया, 360 से 240 माइनस हुआ तो 120 डिग्री आ गया। तो एंगल बी का वैल्यू अगर 120 डिग्री है तो जाहिर सी बात है जो कंप्लीट एंगल बनेगा यहाँ से यहाँ तक वो भी कितना होगा, 120 डिग्री का होगा, क्योंकि हमारे जो अपोजिट एंगल्स होते हैं किसी पैरेललोग्राम के वो आपस में इक्वल होते हैं। तो यहाँ पर लिखो एंगल बी जो है वो इक्वल है एंगल नंबर डी के, और दोनों का जो मेजरमेंट होगा वो 120 डिग्री होगा, क्योंकि आपस में क्या है ये अपोजिट एंगल्स हैं एक पैरेललोग्राम के।
ऑफ पैरेललोग्राम। इस तरीके से हम शॉर्टकट में लिखना है। अब हमारा ए और डी का मिल गया, अब हम लोग कंप्लीट एंगल भी निकाल सकते हैं, कैसे निकलेगा वो भी समझ लो। अब कंप्लीट एंगल निकालने के दो तरीके आप लगा सकते हो। पहला तो आप लोग एडजेसेंट एंगल वाला रूल लगा सकते हो, जिसको मैंने आपको ये पिछले वाले वीडियो में को इंटीरियर एंगल के नाम से भी पढ़ाया था, है ना। उसमें क्या होता है कि हमारा यहाँ पर जो एंगल बनता है और यहाँ पर जो एंगल बनता है, ये दोनों पैरेलल लाइन के अब अगल में भी ये और ये वाली जो हमारी साइड है इसके अगल बगल में जो एंगल होते हैं वो क्या होते हैं आपस में आ, आ, क्या बोलते हैं उसको, अरे सप्लीमेंट्री होते हैं। सप्लीमेंट्री यानी कि जो दोनों का सम होता है ना वो वन एटी डिग्री का होता है। तो इसमें आप लोग लिखोगे कि एंगल ए में अगर अपन प्लस करेंगे एंगल नंबर डी, या फिर आप लोग एंगल बी भी ले सकते हो, एंगल डी और एंगल बी वैसे तो दोनों इक्वल ही रहेंगे, तो ये दोनों आपस में क्या हो जाएगा, दोनों का सम 180 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि हम लोग क्या जानते हैं एडजेसेंट एंगल वाला जो रूल है वो हमारे क्या होते हैं आपस में सप्लीमेंट्री होते हैं। तो यहाँ पर आप लिखो एडजेसेंट, एडजेसेंट देखो इस बार मैं क्यों लिख रहा हूँ, पिछले बार मैं को इंटीरियर इसलिए लिख रहा था क्योंकि आपको क्लास सेवन में वो पढ़ा था, लेकिन बाद में मैंने ध्यान दिया कि आपके बुक में जो एग्जाम्पल्स दिए ना उसमें एडजेसेंट वाला वर्ड यूज़ किया गया है, तो आप लोग ये भी लिख सकते हो। यहाँ पर लिख दो एडजेसेंट एंगल्स आर सप्लीमेंट्री, ठीक है, S U double P L E M E, बहुत लंबा स्पेलिंग है भाई, मेंटरी, टी ए आर वाई होगा मेंटरी का। <laughs> तो सप्लीमेंट्री हो गए, और सप्लीमेंट्री का मतलब होता है कि दोनों का जो सम होगा 180 डिग्री होगा। तो यहाँ से हमारा डी का अपने को पता है 120 डिग्री है, एंगल ए का अपने को पता है नहीं, इक्वल को साइड में 180 है, तो एंगल ए का निकालने के लिए हम लोग 120 को इधर ट्रांसफर कर देंगे, तो ये इधर आकर के माइनस में हो जाएगा। तो यहाँ से एंगल ए का जो वैल्यू है वो 60 डिग्री निकल गया। और हम लोग ये भी जानते हैं कि ये वाला एंगल और ये एंगल आपस में अपोजिट है पैरेललोग्राम के, तो ये भी आपस में इक्वल होगा। तो लिख दो कि एंगल ए जो है इक्वल है एंगल नंबर सी के, और दोनों का जो वैल्यू है वो सिक्सटी डिग्री है। तो यहाँ से जो चारों एंगल हमारे हैं वो निकल गए, दो एंगल 120 डिग्री के और एक एंगल 60 डिग्री के। आप लोग यहाँ पर लिख भी सकते हो, so the angles of the parallelogram are sixty degree, sixty degree and one twenty degree, one twenty degree. ये चारों जो होंगे हमारे एंगल होंगे एक पैरेललोग्राम के, इस वाले पैरेललोग्राम के। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। सॉल्यूशन आसान है, मेन इसका आपको डायग्राम समझना था। चलिए जो अगला क्वेश्चन उससे करते हैं, और वीडियो जो कि बहुत ज़्यादा लेंथी हो रहा है तो एक काम करते हैं ट्वेंटी वन तक इस क्वेश्चन इस वीडियो में रखते हैं, फिर जो बच गया रहेगा ना क्वेश्चन उसे हम लोग अगले पार्ट में कर लेंगे। ओके, तो देखो जो हमारा ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें कहा जा रहा है कि ए बी सी डी एक हमारा रेक्टेंगल है जिसमें जो डायगोनल निकल रहा है ए सी ना, वो एंगल ए और एंगल सी को क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर दे रहा है। अब आपको ये प्रूफ करना है कि जो ए बी सी डी हमारा रेक्टेंगल है वो एक तरह से स्क्वायर भी है, यानी कि हम लोग देखो अभी आप कंफ्यूज हो गए होंगे कि सर ये तो रेक्टेंगल बोला था, अब इसको स्क्वायर कैसे प्रूफ करें। तो मैं आपको डायग्राम के थ्रू समझाऊंगा कि जो स्क्वायर होता है ना वो रेक्टेंगल कहला सकता है, लेकिन अगर पूरा का पूरा एक रेक्टेंगल है तो वो स्क्वायर नहीं कहलाता है। तो हो सकता है कि यहाँ पर जो मेरा रेक्टेंगल बोल रहा है ना वो एक स्क्वायर ही हो और उसी का नाम यहाँ पर शुरू में रेक्टेंगल दिया है। ठीक है, अभी आपको मैं समझाऊंगा डायग्राम के थ्रू तो आपको क्लियरली समझ में आएगा। दूसरा चीज़ बोल रहा है कि जो डायगोनल बी डी है ना वो बाइसेक्ट कर रहा है एंगल बी को और एंगल डी को। तो अगर आप लोग स्क्वायर इसको प्रूफ कर देते हो, यानी कि जो हमारा डब्बा बनेगा अगर आप उसको स्क्वायर प्रूफ कर देते हो, तो हम लोग क्या जानते हैं कि किसी भी डायगोनल स्क्वायर के अंदर जो डायगोनल्स होते हैं वो एंगल्स को क्या करते हैं आपस में बाइसेक्ट कर देते हैं। तो अगर आपने स्क्वायर प्रूफ कर दिया तो दूसरा वाला ऑटोमेटिक प्रूफ हो जाएगा, बस एक आध लाइन लिखना पड़ेगा। आइए मैं आपको समझाता हूँ कैसे स्क्वायर प्रूफ करना है।
तो देखो यहाँ पर मैंने एक डायग्राम बना लिया है जो कि एक रेक्टेंगल है। बोलोगे सर रेक्टेंगल तो दिख नहीं रहा है, स्क्वायर दिख रहा है। तो भैया आप ही बताओ रेक्टेंगल की परिभाषा क्या होती है। रेक्टेंगल का डेफिनेशन ये होता है कि आमने सामने के जो साइड्स होते हैं रेक्टेंगल में वो इक्वल होते हैं। नॉर्मल परिभाषा तो बचपन से आप यही पढ़ते आ रहे हो, बाकी वो नाइन्टी डिग्री एंगल वगैरह तो बाद में डिटेल में पढ़ा है आपने। बाकी नॉर्मल क्या होता है कि आमने सामने की साइड इक्वल है। तो इसमें देखो ये आमने सामने की साइड आपस में इक्वल है, तो बस यह क्या हो जाएगा, एक रेक्टेंगल हो जाएगा। ये वाला साइड और ये वाला साइड भी आपस में इक्वल है, तो स्क्वायर भी एक तरह से हमारा रेक्टेंगल है। लेकिन अगर इस तरीके से हमारा रेक्टेंगल बने जिसमें आमने सामने की साइड तो इक्वल हो लेकिन चारों साइड इक्वल ना हो, तो फिर ये स्क्वायर नहीं कहलाएगा। हमारे इस पूरे के पूरे स्क्वायर रेक्टेंगल होते हैं, लेकिन पूरे रेक्टेंगल जो होते हैं ना वो स्क्वायर नहीं होते हैं। तो ये वाला जो रेक्टेंगल हमारे बना, जो मैंने बनाया, ये स्क्वायर दिख भी रहा है और हमको इसको प्रूव भी करना है स्क्वायर। तो यहाँ पर हमने लिखेंगे to prove A B C D is square. कैसे प्रूफ होगा वो समझो। हमारा ये वाला जो लाइन है देखो ए डी और ये वाली जो लाइन है मेरी बी सी, ये दोनों क्या है आपस में पैरेलल हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि किसी भी रेक्टेंगल में जो अपोजिट साइड्स होते हैं वो आपस में पैरेलल होते हैं। तो इसको आप लोग लिखो जो ए डी है वो पैरेलल है बी सी के, और क्यों है तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे अपोजिट साइड्स आर पैरेलल, ठीक है, या फिर अपोजिट साइड ऑफ रेक्टेंगल ऐसे भी लिख सकते हो, वही लिख देता हूँ, opposite side of rectangle are parallel, ऐसे डिटेल में लिख देना, ठीक है। तो अगर ए बी और सी डी हमारी ये वाला जो साइड है दोनों आपस में अगर पैरेलल है और ये हमारा ट्रांसवर्सल का काम कर रहा है, तो उस कंडीशन में मेरा एंगल वन और एंगल फोर क्या हो जाएंगे, आपस में अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो जाएंगे, और दोनों अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो यहाँ पर लिखोगे इसीलिए मेरा जो एंगल वन है वो इक्वल हो जाएगा एंगल नंबर फोर के, क्योंकि दोनों आपस में अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हैं, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, ठीक है। तो अल्टरनेट चूंकि इंटीरियर एंगल्स इसलिए आपस में ये इक्वल हो गए। और साथ ही साथ इसको आप लोग इक्वेशन नंबर वन यहीं पर ले लो। साथ ही साथ अपने को क्वेश्चन में एक चीज़ और क्या दिया हुआ था कि हमारा जो एंगल नंबर वन और एंगल नंबर टू है वो भी क्या इक्वल है। कैसे इक्वल है, अब क्वेश्चन में तो वन टू नाम नहीं दिया था, लेकिन एक चीज़ बोला था ना कि जो डायगोनल ए सी है वो क्या कर रहा है, एंगल ए को और एंगल सी को बाइसेक्ट कर रहा है। बाइसेक्ट का मतलब क्या है कि ये वन और टू आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो इसको आप लोग लिखो ऑल्सो हमारा जो एंगल नंबर वन है वो इक्वल है एंगल नंबर टू के। ये कैसे पता चला, तो ये अपने को क्वेश्चन में गिवन था। गिवन कैसे था, घुमा करके दिया था कि जो मेरा एसी है वो बाइसेक्ट कर रहा है एंगल ए को, इसलिए हमारा वन और टू आपस में इक्वल होगा। इसको ले लो आप लोग इक्वेशन नंबर टू। अब यहाँ पर आपको दिख रहा होगा from equation number one and two आपको यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है कि वन भी जो है वो फोर के इक्वल है और वन जो है टू के भी इक्वल है, यानी कि टू और फोर भी क्या होंगे आपस में इक्वल होंगे। तो angle number two is equal to angle number four. अब हमने इन दोनों एंगल को आपस में इक्वल क्यों प्रूव किया, इससे कुछ फायदा हुआ क्या, तो बिल्कुल फायदा हुआ। देखो टू और फोर यहाँ यहाँ पर हैं और हम लोग अब क्या करेंगे, ये जो हमारा ट्रायंगल है इसका यूज़ करेंगे, ट्रायंगल ए बी सी जो है ना इसको यूज़ करेंगे। तो यहाँ लिखो in triangle A B C, जो हमारा ट्रायंगल ए बी सी है इसमें एंगल नंबर टू जो है वो इक्वल है एंगल नंबर फोर के। तो एंगल नंबर टू के अपोजिट में जो साइड बन रहा है मेरा बी सी और एंगल नंबर फोर के अपोजिट में जो साइड बन रहा है ए बी, ये दोनों भी आपस में इक्वल होंगे क्योंकि दो एंगल इक्वल हैं तो अपोजिट के साइड भी इक्वल होंगे। तो यहाँ लिखो आप लोग कि जो मेरा साइड बी सी है वो इक्वल है मेरे साइड ए बी के। ये दोनों आपस में इक्वल क्यों हुए, क्योंकि ये अपोजिट साइड्स of equal angles हैं। इक्वल एंगल्स के अपोजिट में जो साइड होता है वो भी आपस में इक्वल होता है। तो अब देखो ए बी और ये जो बी सी था, ये वाला साइड अगर मान लो ए बी और बी सी आपस में इक्वल है, और हम लोग क्या जानते थे कि ये मेरा पूरा कंप्लीट एक रेक्टेंगल है, तो ये दोनों आपस में इक्वल थे ही, ये दोनों आपस में इक्वल हो गए, और बी सी और ए डी तो आपस में इक्वल होंगे ही क्योंकि रेक्टेंगल के अपोजिट साइड्स आपस में इक्वल होते हैं। तो यहाँ से हम लिखेंगे सो, इसलिए मेरा जो ए बी है वो इक्वल हो गया बी सी के, बी सी जो इक्वल है वो है हमारे ए डी के, और ए डी जो है वो इक्वल हो जाएगा हमारे डी सी के या सी डी के, यानी कि चारों के चारों साइड आपस में इक्वल हो गए। हेंस यहाँ पर ये प्रूफ होता है कि मेरा जो ए बी सी डी है वो एक स्क्वायर है, A B C D is a square, ठीक है। इतना लिख लिया आपने। अब आ जाओ सेकंड वाले क्वेश्चन में। सेकंड वाले में क्या बोला था कि मेरा जो दूसरा वाला डायगोनल बनेगा, यानी कि ये जो मेरा बी डी बनेगा, ये क्या करेगा, एंगल नंबर बी को और angle number sorry angle B यहाँ पर और एंगल नंबर डी यहाँ पर, इन दोनों को ही बाइसेक्ट करेगा। जैसे ए सी जो है वो ए और सी को बाइसेक्ट किया ना, वैसे यहाँ पर जो एक ऐसी लाइन आएगी डायगोनल के नाम से, थोड़ा सा टेढ़ा बन जा रहा है, कोई बात नहीं, आपको समझ में आ गया ना, ये जो लाइन आएगा ये डी और बी को बाइसेक्ट करेगा। तो इसको आप लोग कैसे बताओगे, तो इसके लिए आप लोग एकदम सिंपल लिखोगे कि हम जानते क्या है, सिंस जो हमारे डायगनल्स होते हैं, diagonals of diagonals of a square bisect each other, ठीक है, एक दूसरे को क्या करता है ये बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है, ईच अदर नहीं sorry bisect its angle, each other तो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, साथ ही साथ उसके एंगल्स को बाइसेक्ट करते हैं, और अपने को तो भी एंगल से मतलब है ना, अपने को तो इन दोनों से बोला नहीं था कि आपस में इक्वल प्रूव करो साइड्स को, ठीक है। तो हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पर, स्क्वायर बाइसेक्ट इट्स एंगल, ठीक है, जो एंगल होते हैं उसको वो क्या करते हैं, जो डायगनल्स होते हैं ना वो बाइसेक्ट करते हैं। जैसे कि यहाँ पर मेरा जो ये वाला डायगनल था ए सी, वो बाइसेक्ट कर दिया ए और सी को, तो ये वाला जो डायगनल है मेरा बी डी, ये एंगल बी को और डी को क्या करेगा, बाइसेक्ट करेगा। सो यहाँ पर आप लिखोगे बी डी बाइसेक्ट करेगा किसको, angle B and angle D को। बस यही आपको यहाँ पर करना था, आपका काम हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन नंबर 21 भी कंप्लीट करना था। आई होप आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा क्वेश्चन नंबर 16 से 21 के क्वेश्चन। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, जहाँ पर जो आगे क्वेश्चन है ना उन्हें भी मैं कोशिश करूँगा आपको इसी तरीके से डिटेल में समझाने की, ठीक है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन का जो वीडियो है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। Thank you for watching.